लोगों, आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में कुछ ऐसा होने वाला है जिसका वेट हम लोग छह महीने से कर रहे थे और आप लोगों में से भी कुछ लोग उस चीज का वेट कर रहे होंगे क्योंकि आज से लगभग छह महीने पहले 25 तारीख को ही हमने चाशनी को बोतल के अंदर बंद करके जमीन के अंदर दफन किया था और ऐसी एक सेम बोतल को बाहर रखा था जो कि हमारे स्टूडियो में अभी भी रखी हुई है। वहां पर छह महीने से सफाई भी नहीं हुई है, तो इस वजह से उस बोतल को देखते हैं और देखते हैं उसमें कितना चेंजिंग आया है, दोनों में क्या फर्क है। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों दोनों की कंडीशन अलग अलग है। जो बाहर रखी हुई बोतल है वो तो ओपन रखी हुई है, वहां पर कोई वैसा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, वैसा कोई प्रेशर है नहीं। और जो जमीन के अंदर बोतल है उसके ऊपर प्रेशर भी है और उसका तापमान भी अलग अलग कंडीशन में अलग अलग तरह का रहता है। तो छह महीने में क्या चाशनी सर्वाइव कर पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी, तो उस चीज का खुलासा आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं जो यहाँ पर हमने स्टूडियो में रख रखी है उस चाशनी को। तो यहाँ पे जो चाशनी हमने रखी हुई है वो यहाँ पे रखी हुई है और ये बिल्कुल अलग दिखाई दे रही है क्योंकि जिस टाइम पे ये रखी थी, अगर आप लोगों को वो वीडियो देखना है तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। तो यहाँ पर एक बार मैं बाहर ले जाकर आप लोगों को दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये है वो चाशनी जो कि स्टूडियो के अंदर रखी हुई थी, छोटा सा स्टूडियो हमारा गरीबों वाला, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डेट लिखी हुई है पच्चीस नौ दो हज़ार बाईस और ये पच्चीस नौ दो हज़ार बाईस का आपको वीडियो मिल जाएगा हमारे यूट्यूब चैनल पे। उस वीडियो में हम लोगों ने इन आ, मतलब एक ऐसी ही बोतल के अंदर चाशनी को जमीन के अंदर दफन किया था। अब देखते हैं ये वाली की कंडीशन तो इस तरह की आप लोगों को दिखाई दे रही है। अब इससे पहले हम उस वाली को निकाल कर लाते हैं और उसके बाद दोनों में डिफरेंट देखेंगे, दोनों का यहाँ पर बारी बारी खिला कर देखेंगे और निकालते समय का वीडियो भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो यहाँ पे है वो जगह जहां पर हमने चाशनी को गाड़ा था। अब इसमें से ये डिसाइड नहीं हो रहा कि कौन सी जगह पर उसको दफन किया था, क्योंकि काफी दिन हो गए दोस्तों, छह महीने बीत गए। छह महीने का मतलब आप लोग जानते हो काफी लंबा टाइम होता है और इतने टाइम में इसकी जो हमने निशान लगाया था, निशान के लिए एक पत्थर रखा था इसके ऊपर, वो भी घर वालों ने उठाकर पता नहीं जान कहाँ फेंक दिया, क्योंकि ये जगह यूज होने वाली है, ऐसी जगह नहीं है कि इसको यूज नहीं किया जाता। बट देखते हैं क्योंकि इसी एरिया के अंदर हमें वो मिल जाएगी, इतना श्योर है कि इसी एरिया के अंदर है, क्योंकि यहाँ पे और ज़्यादा चेंजिंग इसमें नहीं हुई है। तो यहाँ पर केशव महाराज है, कल वाली वीडियो में इनका जो गाने का स्टाइल था वो आप लोगों को कैसा लगा आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताया। काफी मजेदार था, काफी फनी वीडियो थी। तो आज हमारे एक्सपेरिमेंट की बारी है जो कि छह महीने से चला हुआ है। तो केशव महाराज स्टार्ट।
तो इससे खोद कर देखते हैं दोस्तों, क्योंकि हमें फ़िलहाल इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लग रहा कि वो कहाँ पे है, क्योंकि फावड़े की चोट से एक साथ में ही ये खराब हो जाएगी और हमारा एक्सपेरिमेंट पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। तो इस वजह से धीरे धीरे इस काम को करना पड़ेगा। इस चीज़ का आपको टाइम लैप देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे चाशनी की बोतल हमें मिल चुकी है काफ़ी मेहनत करने के बाद, और वो इसके अंदर यहाँ पे है। मैं उसको हाथों से ही निकालूंगा क्योंकि फावड़े वगैरह से वो कट जाएगी। प्लास्टिक की बोतल आप लोगों को दिखाया था उस वीडियो में। तो दोस्तों ये रही वो चाशनी आप लोगों के सामने। काफ़ी देर मशक्कत करने के बाद ये निकली है इसके अंदर से, और कंडीशन तो मेरे हिसाब से ऐसी है, परंतु इसको साफ करते आप लोग देख सकते हो यहाँ पे डेट भी लिखी हुई है इसमें, ये पच्चीस नौ और 2022 है, वो मिट गया है ड्यू टू प्रेशर या फिर किसी भी चीज़ के आ, कह लो आप एक बार। तो ये दोस्तों छः महीने का एक्सपेरिमेंट था, पूरे के पूरे हाथ गंदे हो गए। मैं इनको साफ करता हूँ पहले, इस बोतल को भी साफ कर लेते हैं अच्छी तरह से, और अब देखेंगे कि इसके अंदर क्या चेंजिंग है और उसमें क्या फ़र्क है। ये हम ला चुके हैं दोनों बोतलों को। ये थी ज़मीन के अंदर छः महीने के लिए और ये थी बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर में छः महीने के लिए। अब फिलहाल तो ये बंद है और दोनों में डिफरेंट आप लोगों को साफ दिखाई दे रहा होगा। एक बार मैं कैमरामैन को जल्दी नज़दीक से दिखाने के लिए बोलूँगा। और ये जो हमने दोनों बोतलों को जिस टाइम पे रखा था उस टाइम पे इनके अंदर इतना प्रेशर नहीं था जितना कि आज इनके प्रेशर, इनके अंदर प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। आप लोग देख सकते हो इनके जो ढक्कन है वो ऊपर से फूले हुए हैं। अब इनको खोलने के बाद ही पता चलेगा इनके अंदर बदबू कैसी आती है या फिर किस तरह का इनका हाल है। दोनों पे लिखा हुआ आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये अंदर वाली है थोड़ी मिट गई क्योंकि ज़मीन के अंदर थी और ये साफ साफ लिखा हुआ है। तो इस चीज़ के लिए इनको दोनों को परखने के लिए हमारे पास केशव महाराज हैं, आप लोग सभी जानते हो, इन्होंने इसको निकलवाया है। तो पहले तो इसको खोलने के लिए बोलूँगा केशव महाराज इसको खोलो। खोलने के बाद पहले सूंघते हैं इसको, तो आप लोग सुन सकते हो इसके अंदर से थोड़ी सी गैस निकली है, निकली है ना गैस। तो इसके अंदर गैस बन गई थी जो जमीन के अंदर थी और काफी मात्रा में थी।
ये हल्की हल्की और होगी प्लास्टिक शायद।
वो तो इसको खोल के पता चलेगा ना। एक बार सूंघो,
ज़्यादा बदबू ना हो।
कोई चेंजिंग नहीं है। एक बार मैं सूंघ के देखता हूँ दोस्तों, ऐसी खास कोई चेंजिंग नहीं है। जैसा आप लोग बोलो आंवला होता है ना, जो आंवले का मुरब्बा होता है उसकी चाशनी में से जैसी स्मेल आती है वैसी स्मेल है इसके अंदर। अब इसको खोलने के लिए बोलूंगा केशव महाराज को, उसका ढक्कन निकाल। तो इसके अंदर भी उसी तरह की गैस बनी हुई थी। अब
इसमें से ज़्यादा है आंवले की।
तो दोस्तों दोनों में इतना फर्क है, आप लोगों को दिखा दूं, खोलने के बाद का जो फर्क है इनके शेप और साइज में आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। बोतल का वही हाल है, बोतल में कोई दिक्कत नहीं है, छह महीने में कुछ भी नहीं बिगड़ा प्लास्टिक का। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसके अंदर डिजोल्व हो गया जो कुछ भी था, और इसके अंदर ऊपर ऊपर आ गया है, ये आपको अच्छी तरह से दिखाई दे रहा होगा। अब इसके बाद इस, इसके बाद इसकी चाशनी को निकाल कर देखते हैं कि डेंसिटी में कोई फर्क पड़ा है या नहीं, क्योंकि डेंसिटी होती है जो इसका गाढ़ापन है उसमें कोई फर्क पड़ा है या नहीं। और ये है जमीन के अंदर वाली जो छह महीने जमीन के अंदर रही थी, इसका तो इस तरह का है जो लिक्विड है इसके अंदर, और ये है बाहर वाली जो कि हमारे स्टूडियो में रखी हुई थी। तो मेरे हिसाब से इन दोनों में डेंसिटी का इतना फर्क है, जो ये ज़मीन के अंदर वाली थी उसकी डेंसिटी कम है और जो बाहर वाली थी उसकी डेंसिटी ज़्यादा है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्लियरली इस चीज़ को देख सकते हैं आप लोग। और एक बार फिर मैं थोड़ा सा आपको डाल के दिखा देता हूँ। ये तो बहुत जल्दी से बह रही है यहाँ पे, और ये थोड़ा टाइम लगा रही है बहने में। आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा होगा ये वाली बह के वहां पर चली गई है और ये अभी रुकी हुई है। दोबारा डालोगे जब भी वही हाल है, और यहाँ पर डाल के देखते हैं, यहाँ पर भी वही हाल है, इतनी जल्दी से बह नहीं रही है। तो जमीन के अंदर जो प्रेशर लगा था उसकी वजह से इसकी डेंसिटी कम हो गई है, या फिर जमीन के बाहर रहने वाले की डेंसिटी बढ़ गई है। तो दोस्तों ये था एक्सपेरिमेंट जो छह महीने से चला हुआ था। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, इनके बारे में बात करने के लिए काफी समय है। और बदबू में जो इनके अंदर मतलब कि स्मेल बनी थी उसमें खासा ऐसा कोई फर्क किसी में नहीं दिखाई दिया। सेम सेम सा जो एक्सपेरिमेंट है वो रहा बाहर का भी और अंदर का भी। डेंसिटी में चेंजिंग जरूर आई है इस वीडियो में, क्योंकि छह महीने के जो समय था उसमें जो जमीन के अंदर वाली थी उसकी डेंसिटी कम हो गई थी और जो बाहर वाली थी उसकी बढ़ गई थी। इन दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और हाँ दोस्तों, जाते जाते एक बात और कह दूं, हमारे एक सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है सौरभ, उन्होंने हमें चैलेंज देने करने के लिए कहा था, तो उस चैलेंज को हम जल्द ही लाएंगे अपने चैनल पे, क्योंकि ये भी जरूरी था, क्योंकि आज 25 तारीख थी तो आज इसका चैलेंज जो काम एक्सपेरिमेंट था वो करना जरूरी था, क्योंकि फिक्स 6 महीने बाद हमको इसे निकालना था। तो सौरभ भाई को भी कहना चाहूंगा, उनका जो चैलेंज था वो भी हमने एक्सेप्ट किया है, उसको भी जरूर करेंगे और जल्द से जल्द उनका वीडियो चैनल पे आएगा। तो आप पेशेंस रखें, कोई दिक्कत नहीं। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।